हेलो दोस्तों, आज हम लोग सॉल्व करेंगे class 12 chapter 5 exercise 5.4 को। इस एक्सरसाइज को सॉल्व करने के लिए आपको दो कॉन्सेप्ट का पता होना चाहिए, दो फंक्शंस के बारे में आपको पता होना चाहिए, एक्सपोनेंशियल फंक्शंस और लॉग फंक्शन के बारे में। तो इन दोनों का एक अच्छा अच्छा वीडियो है दोनों का, आप मैं वो लिंक दे दूंगा, आप पहले उसको देख लो, पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट आपका इन डेप्थ क्लियर हो जाएगा वहां पे। ये हाईली रिकमेंडेड वीडियो है, दोनों को पता आपको जरूर होना चाहिए। आप बोर्ड के लिए पढ़ रहे हो, कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन के पढ़, के लिए पढ़ रहे हो, ये दोनों बहुत ही जरूरी फंक्शंस हैं, आपको आना चाहिए। यहां पे इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए सिंपल अगर आप दो चीज अगर आप याद रखते हैं, d by d x of e to the power x, तो इसका होता है direct e to the power x। मतलब e to the power x को अगर आप x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहे हैं तो उसका डायरेक्ट यही सेम टू सेम क्या हो जाता है, डिफरेंशिएशन। और अगर आप d by d x of log x करते हैं तो इसका डिफरेंशिएशन वन बाई एक्स होता है। ये दो चीज अगर आपको पता है, और यहाँ पे जो बेस होता है वो ई होता है, NCERT में इसको हम लोग लॉग एक्स लिखते हैं, वहां पे बेस ई नहीं दिया हुआ, आप उसको मानना है, जहां भी लॉग एक्स है तो आप समझ लो कि बेस ई है। और ये जो भी चीज मैं बोल रहा हूं अगर आप नहीं जानते हैं तो ये दोनों वीडियो देखने के बाद पूरा का पूरा आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ये हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी देता हूं आपको, ठीक है। तो यहाँ पे आप जैसे इन जनरल अगर आप समझ सकते हो, जैसे seven square equal to forty nine आप बोलते हो, तो इसी को हम लोग लिख सकते हैं क्या कि बेस सेवन हो जाएगा और ये फोर्टी नाइन हो जाएगा और ये टू, तो ये हो गया लॉगरिथमिक रिप्रेजेंटेशन, ये हो गया एक्सपोनेंशियल रिप्रेजेंटेशन, ये दोनों एक दूसरे का इनवर्स आप बोल सकते हैं। तो ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग है, आपको ये पता होना चाहिए। ये दोनों अगर आपको बेसिकली पता है तो ये भी आप आराम से सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए जैसे फर्स्ट क्वेश्चन ये है, इसको मैं सॉल्व करता हूं। यहां पे मान लीजिए कि let y equal to e to the power x divided by sin x, ये लिखा हुआ है, है ना। अब इसी को क्या करना है, डिफरेंशिएट करना है following functions with respect to x। तो इसमें कुछ भी नहीं करना, जो हम लोग अब तक पढ़े हैं वही है वो, dy by d x, chain rule आपको लगाना है, d by d x of कितना है ये e to the power x divided by sin x। यहाँ पे तो ये u by we वाला फंक्शन है, u by we, तो इसमें क्या होता है, पहले we square नीचे में, तो v यहाँ पे क्या है, इसको अगर आप u मान लेते हो, इसको अगर आप v मान लेते हो, तो पहले आप क्या लिखोगे, sin स्क्वायर x, है ना, और फिर v यहाँ पे पहले, तो sin x पहले आप यहाँ पे लिख लिए, और फिर d by d x of जो u था e to the power x, और फिर माइनस, अब क्या होगा, e to the power x को छोड़ दो और v का डिफरेंशिएशन कर दो, d by d x of sin x, यही है ना, बस यही तो करना है और तो कुछ नहीं करना। तो दिस इक्वल टू अब कितना हो जाएगा ये देख लो, जो होगा वही आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा sin x, e to the power x का मैं बोला कि e to the power x ही होता है, तो ई एक्स हो गया, फिर माइनस sin x का cos x हो जाएगा, तो ये हो जाएगा e to the power x cos x divided by sin square x, है ना।
अब यहाँ पे अगर आप कॉमन लेना चाहते हो तो e to the power x को कॉमन ले लो, तो फिर dy by D मतलब इसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, dy by d x equal to e to the power x common ले लो तो sine x minus cos x divided by कितना, साइन स्क्वायर एक्स। तो ये इसका आंसर हो गया। डिफरेंशिएशन का सेम मेथड है जो अभी तक हम लोग 5.1, 5.2, 5.3 में करते आए हैं, सेम टू सेम वहां पे यहाँ पे यही है, बस इंट्रोडक्शन है यहाँ पे लॉग और एक्सपोनेंट का। अब देखिए इस इस फंक्शन को करते हैं, इसको मान लो कि let y equal to e to the power sine inverse x है, है ना। अब यहाँ पे जब dy by D x हम लोग निकालेंगे इसका तो इक्वल टू क्या होगा, d by d x of e to the power sine inverse x, है ना। तो यहाँ पे चेन रूल लग जाएगा। अगर यहाँ पे हमको क्या पता है e to the power x होता तो उसका differentiation e to the power x होता, तो मान लिए दिमाग में कि वही है वहां पे थोड़ी देर के लिए, तो जो है वही लिख दिए, ये मैं चेन रूल में आपको बताया हुआ हूं, ये e to the power x हो गया। और फिर जो माने थे आप उसका डिफरेंशिएशन किसका, साइन इनवर्स एक्स का, सही है, यही तो चेन रूल बोलता है। तो this equal to e to the power sine inverse x into sine inverse x का ये फॉर्मूला भी याद रहना चाहिए, इसका क्या हो जाएगा one by one minus x square इसका रूट ओवर, तो यही हो गया इसका answer d y by d x. Simple है, एक एक लाइन का है, है ना। फिर यहाँ पे इसको अगर आप y मान लिए तो dy by D x यहाँ पे फिर से करो, dy by d x equal to d by d x of x, यहाँ पे क्या हो गया y e to the power x cube. तो फिर से सेम कॉन्सेप्ट, एक ही चीज है बार बार। इसको मान लो कि ये x है तो फिर इसका करेंगे तो क्या हो जाएगा e to the power जो था, क्योंकि e to the power x का e to the power x ही होता है, तो ये हो गया इनटू जिसको माने थे उसका फिर से x क्यूब, तो ये तो बशर्ते आपको सबसे इजी है, ये हो गया three x square equal to three x square e to the power x cube, यही इसका क्या हो गया आंसर। तो इसमें कुछ तो है नहीं, सिंपल सी बात है। लेकिन मैं यहाँ पे ये बोलूंगा प्रॉब्लम सॉल्व करना तो यहाँ पे बहुत ईजी है इस एक्सरसाइज में। आपको मैं जो ये दोनों चीज बोला हूं ये आप पक्के से देखो और इसके कॉन्सेप्ट को समझो। अब देखते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम, ये है फोर्थ क्वेश्चन। इसको फिर अगर आप करेंगे dy by D x तो इक्वल टू क्या हो जाएगा d by d x of sine of tan inverse e to the power minus x. तो चेन रूल लगाना, कुछ तो नहीं करना है इसमें, ठीक है। इक्वल टू कितना हो जाएगा, ये साइन है, इसके अंदर ये मान लो कि x है, तो ये क्या हो जाएगा साइन का cos x हो जाएगा, और x क्या माने थे, जो माने थे वो यहाँ पे लिख दो tan inverse e to the power minus x, और फिर जिसको माने थे उसका फिर से डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा tan inverse e to the power minus x. यही तो करना है चेन रूल में, है कि नहीं। तो अब तो ये जितना है वो तो रहेगा cos of tan inverse e to the power minus x, और फिर अब ये क्या हो जाएगा tan इनवर्स, इसको मान लो x, तो tan इनवर्स x का पता है मुझे, क्या पता है one by one plus x square, x किसको माने थे इसको, तो e to the power minus x का स्क्वायर, तो इसको टू एक्स कर लिए।
ठीक है, मतलब इस पूरे का स्क्वायर था तो यहाँ पे टू एक्स हो गया, ठीक है। और फिर d by d x of जिसको माने थे e to the power minus x, इसका डिफरेंशिएशन, यही चेन रूल जितना बार रहेगा अंदर में कंपोजिट फंक्शंस, फंक्शंस के अंदर फंक्शंस करते चले जाएंगे हम लोग। Cos of tan inverse e to the power minus x divided by मतलब one by one plus e to the power minus two x, और ये कितना हो जाएगा e to the power x का पता है हमें कि e to the power x होता है, तो यहां पे माइनस एक्स को थोड़ी देर के लिए x मान लिए, और फिर d by d x of कितना माइनस एक्स का, ठीक है, जिसको माने थे, तो अब इसका कितना हो जाएगा माइनस वन, तो इसका टोटल आंसर कितना हो जाएगा माइनस बाहर आ गया cos tan inverse e to the power minus x into e to the power minus x. अब आगे पीछे जिसको जो लिखना है वो लिखो, वो चलेगा, e to the power minus two x, ये हो गया इसका आंसर, ठीक है। अब देखो इसको, ये क्या है, इसको जब d y by d x करेंगे हम लोग तो क्या हो जाएगा ये d by d x of log cos e to the power x, ठीक है। बेस यहाँ पे जो भी क्वेश्चन है उसमें बेस ई है लॉग का, तो लॉग अगर है यहाँ पे तो कितना हो जाएगा d by d x of log x कितना होता है वन बाई एक्स, तो वन बाई एक्स किसको माने इसको, तो ये टोटल का टोटल यहाँ पे लिख दिया हमने, ठीक है। और जिसको माने उसको फिर से d by d x of cos of e x, सही है। अब ये कितना, ये जो हो गया इसको तो कुछ नहीं करना है, और फिर यहाँ पे cos x अगर होता तो उसका डिफरेंशिएशन माइनस होता, माइनस साइन x होता, तो x के जगह पे e to the power x है, और फिर e to the power x का differentiation d to power d by d x of e x, तो उसका तो सेम टू सेम वही होगा, तो ये माइनस बाहर आ गया sine e to the power x, और फिर ये हो गया e to the power x divided by cos e to the power x. अच्छा इसको साइन बाई कॉस है, इसको टेन भी लिख सकते हो लिखने के लिए, minus tan e to the power x e to the power x, ये हो गया इसका आंसर, ठीक, कुछ नहीं करना था इसमें। ये देखो ये भी इक्वल टू मान लो यहाँ पे y है, तो d y by d x अगर करेंगे तो d by d x of e to the power x, ये सब ईजीएस्ट प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, plus d by d x of e to the power x square, फिर प्लस यहाँ पे क्या क्या होगा एक्स क्यूब होगा, एक्स फोर होगा, और लास्ट में plus e to the power d by d x of e to the power x five, यही है ना। तो फिर इसको जब करेंगे हम लोग डिफ्रेंशिएट तो e to the power x का कितना हो जाएगा, जो है वही रह जाएगा। फिर इसको e to the power x को क्या होगा इसका e to the power x, थोड़ी देर के लिए इसको x मान लिए तो e to the power जो था वो तो हो ही गया, और फिर इसका डिफरेंशिएशन कितना two x into two x, फिर प्लस यहाँ पे एक्स क्यूब होता तो क्या होता e to the power x cube और फिर एक्स क्यूब का थ्री एक्स स्क्वायर ऐसा होता, सिंपल है। फिर प्लस इसके बाद फोर वाला होता तो e का पावर एक्स फोर और फिर उसका क्या होता फोर एक्स क्यूब, समझ में आ रही है बात। फिर प्लस ये फाइव का क्या हो जाएगा e to the power x five into five x four, यही होगा ना, तो यही इसका आंसर ही हो गया और क्या।
इस टू को पहले लिख दो, इस थ्री को यहाँ पे लिख दो, इस फोर को यहाँ पे लिख दो, या जैसे भी लिखो, यही इसका आंसर हो गया। अब देखो क्वेश्चन नंबर सेवन, यहाँ पे क्या है, y equal to root over e के अंदर रूट ओवर x है, और यहाँ पे कंडीशन दिया हुआ है x is greater than zero, क्योंकि फंक्शन को डिफाइंड होने के लिए ये जरूरी है, रूट के ओवर ये रूट के अंदर x है तो ये ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, इसीलिए वो कंडीशन दिए हुए वहाँ पे हर एक क्वेश्चन में, जैसे फंक्शन डिफाइंड हो वहाँ पे अनडिफाइंड ना हो, इसके लिए ये चीज दिया हुआ है कंडीशन, ठीक है, फंक्शन डिफाइंड होने के लिए। तो यहाँ पे dy by D x अगर आप करेंगे तो इक्वल टू क्या हो जाएगा, d by d x of, इसको आप इस तरह से लिख सकते हो, या हाँ ऐसे ही लिख लो, बेसिक आपको समझ में आएगी, वन बाई टू ऐसे लिख सकते हैं। वैसे तो डायरेक्ट आप रूट का one by two root x लिख सकते हो। तो दिस इक्वल टू अब क्या हो जाएगा, ये अगर कोई एक चीज होता है यहाँ पे का पावर वन बाई टू होता तो one by two, one by two इधर आ जाता, और फिर जो चीज है यहाँ पे उसका power one by two minus one हो जाएगा, है कि नहीं, यही होगा ना। अगर d by d x of x to the power n होता तो n x n minus one होता, तो वही काम यहाँ मैं किया, ये वन बाई टू था तो वन बाई टू हो गया, ठीक है, फिर ये one by two minus one हो गया इन टू, अब जिसको आप माने थे क्योंकि ये तो था नहीं ओरिजिनल फॉर्म में ये, तो d by d x of e to the power root x इसको कर देंगे तो हो जाएगा। तो this equal to one by, ये जब आप लिखेंगे तो टू रूट ओवर ई के अंदर रूट एक्स, ये तो हो ही जाएगा, इसका मतलब यही हुआ नीचे में आ जाएगा फिर ये, है ना। और into e to the power x अगर होता तो इसका differentiation e to the power x होता, तो x के जगह पर रूट एक्स है तो ये लिख दिया, और फिर d by d x of कितना रूट एक्स, ठीक है। तो this equal to one by two root under e to the power root x into e to the power root x into, इसका फिर से क्या हो जाएगा one by two root over x, root x का डिफरेंशिएशन नहीं होता one by two root x, यही आपका आंसर हो गया। अब बुक में या कहीं पे शायद इस तरह से है कि e to the power ये रूट एक्स है तो यहाँ से ये एक रूट एक्स कट जाएगा, तो ऊपर में इसे भी आप लिख सकते हो इक्वल टू, जैसे इसको आप लिख सकते हो root over e to the power root x ऊपर में और divided by two into two four हो गया, फोर रूट एक्स, ऐसा भी लिख सकते हो। इसको रूट रूट करके दो बार इन इंटू लिख सकते हो, एक रूट से एक रूट कैंसिल हो जाएगा, ऊपर में एक रूट बच जाएगा, तो ये इसका आंसर हो सकता है, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन नंबर एट, यहाँ पे जब dy by D x करेंगे हम लोग तो इक्वल टू, ये क्या है सब वन लाइनर क्वेश्चन है, इसमें कुछ भी नहीं है। जो इंपॉर्टेंट है वो मैं पहले ही बता दिया कि वो दोनों वीडियो आप देखिए, वो दोनों देखिएगा अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए भी तैयारी करें, किसी भी चीज़ के लिए कर रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा जरूरी है, आपको हेल्प करेगा वो। तो d by d x of log, ये अगर x होता तो वन बाई एक्स होता, तो वन बाई एक्स के जगह पे क्या है यहाँ पे, ये टोटल का total log x into d by d x of, जिसको मान लिए थे आप, यही तो चेन रूल, यही तो बार बार हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो this equal to one by log x, और फिर ये लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन इस बार क्या है वन बाई एक्स, यहाँ पे तो एक्स ही है तो वन बाई एक्स, तो equal to one by x log x, यही हो गया d y by d x, तो ये इसका आंसर हो गया, कुछ नहीं करना था इसमें, है कि नहीं।
इसको जब करेंगे आप d by d x of cos x divided by log x, इसको जब करेंगे तो ये क्या होगा, u by we के टर्म में है, तो सिंपल सी बात है, इसको क्या कर लेंगे हम लोग, log x, ठीक है, v का स्क्वायर, फिर v को छोड़ दो, log x को छोड़ दिया और d by d x of u का कर दिया तो cos x, फिर माइनस u को छोड़ दिया और d by d x of v का कर दिया, ठीक है, यही है ना, सिंपल सी बात है। तो दिस इक्वल टू ये कितना हो गया log x, ये हो गया कितना माइनस साइन x, फिर माइनस cos x और log x का one by x divided by log x का स्क्वायर, ठीक है, सिंपल सी बात है। दिस इक्वल टू अब कितना हो जाएगा ये, अगर इस x को यहाँ मल्टीप्लाई आप कर दो तो ये हो जाएगा माइनस, माइनस ये हो जाएगा ना ये, हाँ माइनस साइन x है यहाँ पे, तो माइनस कितना हो जाएगा ये minus x log x sine x और फिर माइनस, तो इस माइनस को कॉमन ले लो, इस दोनों को प्लस कर दो, चलेगा ये, ये भी बात भी चलेगा, डिवाइडेड बाई लॉग एक्स, ठीक, तो ये इसका आंसर हो गया। और क्या, d y by d x. जो पढ़े थे जितने फॉर्मूले हम लोग जानते हैं u by v, u plus v या चेन रूल्स, वही सब अप्लीकेबल हो रहे हैं यहाँ पे। इस चैप्टर में सिर्फ एक ही चीज है कि लॉग और ई का इंट्रोडक्शन हुआ है यहाँ पे। ये है इस एक्सरसाइज का last question, y equal to this दिया हुआ है, आपको निकालना क्या है विथ रिस्पेक्ट टू x, इसको डिफरेंशिएट करना है, तो d by d x of cos log x plus e to the power x, ठीक है। यहाँ पे दिया हुआ कि x greater than zero define होने के लिए लॉग को, मतलब कोई जहां भी इस चैप्टर में जो भी ये दिया हुआ है, ये दिया हुआ है सिर्फ फंक्शन को डिफाइंड होने के लिए, तो इस पर ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है फिलहाल। 5.3 में बहुत था, कंडीशन का जो भी था वो हर एक चीज इंपॉर्टेंट था, यहाँ पे सिर्फ ये दिया हुआ है कि फंक्शन डिफाइंड हो, इसीलिए, राइट। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इसको d by d x of cos, ये अगर x होता तो माइनस साइन x होता, तो इक्वल टू माइनस साइन और x जो है वो वही है जो ऊपर में माने थे, इनटू अब जो x मान लिए थे उसका डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा, d y d x of log x plus e to the power x। और ये अंडरस्टूड है यहाँ पे इस चैप्टर में कि इस log का बेस e है तभी उसका डिफरेंशिएशन वन बाई एक्स हो रहा है, ठीक है। ये NCERT, NCERT इसी को फॉलो करता है। तो ये हो गया जो था सेम टू सेम, हम लोग यहाँ पे रिपीट मार देंगे, plus e to the power x into, अब ये क्या है u plus v, u plus v, तो इसको अलग डिफरेंशिएट कर दो, इसको अलग डिफरेंशिएट कर दो, काम बन जाएगा अपना, है कि नहीं। तो ये कितना हो जाएगा यहाँ पे, इसका हो जाएगा वन बाई एक्स और फिर plus e to the power x का तो e to the power x ही हो जाएगा, तो कुछ करना ही नहीं है, तो यही तो इसका डायरेक्ट आंसर ही हो गया, है कि नहीं, कुछ आगे पीछे करने की जरूरत नहीं है। तो इसका डिफरेंशिएशन ये हो गया d y by d x. तो ये चैप्टर बहुत ही ईजी था, दस क्वेश्चन दस मिनट काफी है इसके लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, अब हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक आप पढ़ाई करते रहिए। Thank you.